Welcome to my YouTube channel. Exercise 1.5 का क्वेश्चन नंबर फाइव कर रहे हैं, जिसमें कहा गया है हरों का परिमेयीकरण कीजिए। अब देखिए one by under root seven है, यहाँ नीचे अंडर रूट सेवन है तो इसे under root upon seven upon under root seven से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आ जाएगा हमारा अंडर रूट सेवन और इधर आ जाएगा अंडर रूट सेवन का स्क्वायर। स्क्वायर से हमारा ये अंडर रूट कट गया तो under root seven by seven हमारा इसका आंसर आ जाएगा। अब आपको ये पता होना चाहिए कि हमेशा अंडर रूट जो होता है ये टू से कट जाता है, यहाँ पर टू अंडर रूट है इसलिए ये अंडर रूट सेवन का स्क्वायर हो गया। अब सेकंड सम है हमारा, ये देखिए हम कैसे करेंगे, इसे हम मल्टीप्लाई करेंगे, यही लिखेंगे सेवन, अब माइनस है तो इसका बन जाएगा प्लस अंडर रूट सिक्स और under root seven plus under root six, बस ये लिख यहाँ पर लिखना है, माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा, अगर इधर प्लस होता तो इधर माइनस आ जाता। अब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये यहाँ पर हमारा क्या आ जाएगा under root seven plus under root six और नीचे देखिए a minus b a plus b का फॉर्मूला लग रहा है यहाँ, a minus b a plus b equals to होता है a square minus b square. अब ये साइड हमें दी हुई है इधर और हमने ये साइड यहाँ पर लिखेंगे, ए है यहाँ पर अंडर रूट सेवन का स्क्वायर और बी है यहाँ पर अंडर रूट सिक्स का स्क्वायर। टू स्क्वायर से आपको बताया मैंने ये अंडर रूट कट जाता है तो ये आ गया under root seven plus under root six, नीचे seven minus six, under root seven plus under root six, seven में से सिक्स लेस किया वन, तो ये हमारा आंसर आ गया। तो इस तरह से हम ये सम निकालेंगे। अब नेक्स्ट भी जैसे ये सम है बिल्कुल ऐसे ही ये वाला सम निकालेंगे। यहाँ पर देखिए अंडर रूट फाइव है तो अंडर रूट फाइव ही आएगा, यहाँ प्लस है इधर आ जाएगा minus under root two, under root five minus under root two, तो under root five minus under root two नीचे आ जाएगा। अब ये ए माइनस बी, आपको जैसे मैंने यहाँ बताया कि a minus b a plus b होता है a square minus b square, तो अंडर रूट फाइव का square minus under root two का स्क्वायर, ये आ गया under root five under root two और यहाँ पर ये हमारा कट गया ऐसे, तो फाइव में से हमने टू लेस किया तो कितना आ गया हमारा थ्री, ये हमारा आंसर आ गया है। अब हमारा लास्ट सम करेंगे one by under root seven minus two, ये हमारा सम है। इसका परिमेयीकरण कैसे करेंगे, under root seven plus Under root seven plus two, ये माइनस है ये प्लस हो गया, under root seven plus two, तो ये आ गया under root seven plus two और नीचे आ गया हमारा यही फॉर्मूला लगा हमारा A minus B A plus B equals to A square minus B square, मतलब अंडर रूट सेवन का square minus two under root seven plus two और ये आ जाएगा स्क्वायर कट गया हमारा, ये देखिए तो ये हमारा यहाँ पर क्या आया सेवन माइनस टू, तो ये आ गया under root seven plus two और नीचे में सेवन में से टू लेस किया हमारा फाइव आ गया। यह हमारी एक्सरसाइज ओवर होगी। हमने पूरे सम कर दिए हैं। इस एक्सरसाइज के आंसर्स को हम हमने हाईलाइट कर दिया, जो जो हमारे आंसर्स निकले हैं। और इसी के साथ हमारा हमारी एक्सरसाइज भी ख़त्म होती है, ये वीडियो भी ख़त्म होता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।